गंडक पार के चारों प्रखंड के भाजपा समर्थकों के साथ निकाला विजय सिंह की जनसैलाब। हजारों हजार की संख्या में देश के गृह मंत्री के कार्यक्रम में पहुंचे लौरिया भाजपा के युवा नेता। भाजपा नेता विजय सिंह ने लौरिया में कार्यक्रम के उपरांत जनता के बीच परोसा भोजन। न्यूज 9 टाईम्स पश्चिमी चंपारण बगहा से नवल ठाकुर की ब्यूरो रिपोर्ट। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने लौरिया साहू जैन खेल मैदान में पहुंचकर हजारों हजार की संख्या में लोगों को संबोधित किया तथा केंद्र सरकार की उपलब्धियों को गिनाया। गृह मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि बिहार सरकार भेदभाव प्रदेश के लोगों के साथ कर रही है, जबकि भाजपा सबका साथ सबका विकास के साथ चल रही है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के प्रधानमंत्री का सपना कभी साकार नहीं हो सकता। बिहार में लगातार हत्या, अपहरण जैसे जघन्य अपराध जैसी घटनाएं निरंतर हो रही हैं, जिनका जिम्मेदार मुख्यमंत्री है। हालांकि कई समाजसेवी संगठनों ने अपनी विभिन्न मांगों को लेकर ज्ञापन सौंपा। भाजपा के युवा नेता सह मधुबनी प्रखंड के प्रमुख प्रतिनिधि विजय सिंह चंदेल ने वाल्मीकिनगर विधानसभा के सम्मानित जनता को कार्यक्रम के उपरांत अपने हाथ से भोजन परोसा तथा खाना भी खिलाया। कहा कि समाज सेवियों का कर्तव्य है कि इस कार्यक्रम में आए हुए एक भी कार्यकर्ता भूखे ना रहे, इसके लिए वे स्वयं कार्यकर्ताओं के सहयोग में तत्पर रहे तथा अपने आर्थिक सहयोग से हजारों हजार की संख्या में लोगों को भोजन भी कराया। इसके साथ ही उनके सहयोगियों की भरपूर सहयोग देखी गई। इस अवसर पर समाज सेवी रामचंद्र सिंह, धनंजय पांडे, अमन सिंह, रामचंद्र सिंह, ओम सिंह आदि दर्जनों की संख्या में विजय सिंह के सहयोगियों की सराहनीय भूमिका देखी गई। News 9 times.